Good morning students, I am your English teacher from Victoria's International School and today I will read chapter number 12, Colors in the Sky रंग आस्मान में We live in a colorful world, देखे हम रहते हैं, देखे एक रंगीन संसार में A rainbow can be seen in the sky और rainbow जो है, इंदरधन जो है, वो कहाँ देखा जा सकता है? आकास में, आस्मान में है ना When the sun signs throw the raindrops, देखे जब सूर्य जो है, चमकता है, किस में? Raindrops में, यानि कि पारिश की बूंदों में, raindrops में Then you may ask, why it always looks like half a circle in the sky तब तुम देखे, पूछ सकते हो कि क्यों हमेशा देखे आकास में एक आदा सा circle दिखाई देता है This is because when the sunlight signs throw a drop of water यह इसलिए होता है, क्योंकि जब देखिए, शूर्य का जो रोशनी है प्रकास जो है, वो जब निकलती है, चमकती है तो a drop of water वो किस पर? एक भूंजू होती है पानी की, उस पर जब पढ़ती है तो the light bands and all the colors make a semi circle in the sky तब क्या होता है, कि वो जो प्रकास है, वो क्या हो जाता है बैंड हो जाता है, मुड जाता है और रंगीन हो जाता है और वो क्या बना देता है? एक आधा circle बना देता है, गोला बना देता है आस्मान में when the sun is shining, और जब देखिए शूरे चमकता है and it is raining at the same time और वह देखिए उसी समय पर क्या होती है same time पर, क्यानी कि बारिश होती है बारिश हो रही हो जब देखिए शूरे चमक रहा है और बारिश हो रही है उसी समय पर तो you can see a rainbow तब उस समय आप क्या देख सकते है एक इंद्रधनुष ठीक है it is a huge arch of colors in the sky और ये एक बहुत बड़ी क्या है एक arch है यानि कि कला बोल सकते हैं आप जिसे आना आकास में और rainbow forms when the white sunlight is broken up by water droplets in the atmosphere एक देखिए एक जो धनुष है इंद्रधनुष बोलते हैं जिसे उसकी forms जो है जब देखिए white sunlight is broken up जब देखिए शफेद शूरे की किरन जो होती है वो क्या हो जाती है तूट जाती है by water droplets किसे पानी की droplets से बूंदों से इंदा अट्मोस्फियर किस में अट्मोस्फियर में वातावरर में the sunlight is white तो देखिए शूरे की जो प्रकाश है रोशनी जो है वो कैसी है सफेद but the water droplets break it up into seven different लेकिन जो पानी की बूंदे होती है वो उसको तोड करके किस में पाट देती है साथ बिन बिन कलरों में always in this order हमेशा इस order में ठीक है radish add the top of the arch लाल कलर हमेशा किस में होता है top पर and violet each add the bottom और violet कलर हमेशा कहा होता है bottom पर ठीक है अच्छांवार क्छांवाशा